नमस्कार आप सभी को। हिंदी साहित्य आदिकाल की प्रश्न श्रृंखला में आज हम डिस्कस करने वाले हैं प्रश्न संख्या 21 से लेके 30 तक। इससे पहले के जो प्रश्न हैं वो वीडियोस अपलोड कर दिए गए हैं, आप उसे देख सकते हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, नए कुमार चरयू के रचनाकार कौन है? इसका उत्तर है पुष्पदंत। जय मयंक जस चंद्रिका के रचयिता कौन है? मधुकर कवि। उपदेश रसायन के रचनाकार कौन है? जिंद दत्त सूरी। कुमार प्रतिपाल बोध के रचयिता कौन है? सोम प्रभ सूरी। आदिकाल को आदिकाल नाम किसने दिया था? हजारी प्रसाद द्विवेदी। आदिकाल हम पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले आदिकाल को आदिकाल नाम किसने दिया यह हमें पता होना चाहिए। तो आदिकाल को आदिकाल नाम दिया था हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। अगला प्रश्न है हमारा, आदिकाल को वीर गाथा काल किस आलोचक ने कहा था? तो आदिकाल को वीर गाथा काल कहा था आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। आदिकाल को सिद्ध सामंत काल नाम किसने दिया था? राहुल सांकृत्यायन ने। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को क्या संज्ञा दी? बीज वपन काल। पश्चिमी हिंदी का विकास किस अपभ्रंश से माना जाता है? शौरसेनी अपभ्रंश से। बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? पूर्वी हिंदी से। तो यहाँ पर हमने आज 10 प्रश्न डिस्कस किए हैं जिसमें आदिकाल के नामकरण से संबंधित कुछ प्रश्न दिए गए थे। जैसे पहला प्रश्न हमारा दिया गया यहाँ पे कि आदिकाल को आदिकाल नाम किसने दिया? तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आदिकाल को आदिकाल नाम किसने दिया? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने दिया था। और यहाँ पर आदिकाल को वीर गाथा काल नाम किस आलोचक ने कहा था? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। आदिकाल को सिद्ध सामंत काल नाम किसने दिया था? राहुल सांकृत्यायन जी ने। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को क्या संज्ञा दी? तो बीज वपन काल। तो ये आदिकाल के नामकरण से संबंधित जो चार प्रमुख प्रश्न थे यहाँ पर दिए गए हैं। तो मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत काम आएगी। धन्यवाद। आगे भी मैं ऐसे ही वीडियोस अपलोड करता रहूँगा जिसमें हर एक वीडियो में आपको 10 प्रश्न दिए जाएंगे, तो आप इसे जरूर देखें। धन्यवाद।